डियर स्टूडेंट्स, आज हम जानेंगे यूपी scholarship ka form आप kaise भरेंगे। सबसे पहले आप देख सकते हैं जो यूपी scholarship की ऑफिशियल वेबसाइट आपके सामने ओपन है। जैसा कि अभी तक प्री मैट्रिक, पोस्ट मैट्रिक के फॉर्म सबमिट नहीं हो रहे थे, वेबसाइट पूरी तरीके वर्क नहीं कर रही थी, या ग्रेजुएशन के लिए जो आप फॉर्म फिल करते थे तो उसमें आपके कोर्स नहीं खुल करके आते थे, तो हम सारी समस्याएँ थी, तो उसका समाधान कर दिया गया है। अब इसकी जो है वेबसाइट पूरी तरीके रन करने लगी है। अब आप लोग अपने फॉर्म को सबमिट कर सकते हैं। सबसे पहला काम हम करते हैं पंजीकरण। जैसे कि स्टूडेंट पे आप जाएँगे और फ्रेश कैंडिडेट हैं, आपने पहली बार जो है एडमिशन लिया है किसी कोर्स में और आपको scholarship ka form भरना है, तो इसके लिए सबसे पहले आपको देखना है लिखा रजिस्ट्रेशन, फ्रेश, रिन्यूअल और करेक्शन फॉर जनरल के लिए बताया गया है। तो यहाँ रजिस्ट्रेशन के लिए आप देखेंगे दिया है स्टूडेंट्स रजिस्ट्रेशन। हम रजिस्ट्रेशन पर क्लिक करते हैं। जैसे इस पर आप क्लिक करते हैं तो इसका एक नेक्स्ट स्टेप खुल करके आता है। यहाँ से आप देख पाएँगे जो रजिस्ट्रेशन के लिए बताया गया है, सबसे ऊपर आप देखेंगे लिखा हुआ है कि S T, S C general, वो सभी छात्र छात्राएँ जो इन कैटेगरीज में बिलोंग करते हैं, S T, S C general, उनके लिए इस पूरे बॉक्स का प्रयोग करना है। जैसे अगर आप 9-10 के लिए आवेदन करना चाहते हैं तो आपको प्री मैट्रिक फ्रेश पे क्लिक करना है। आप 11-12 के स्टूडेंट्स हैं तो आपको पोस्ट मैट्रिक इंटरमीडिएट फ्रेश करना है। यदि आप इंटर के अलावा कोई कोर्स कर रहे हैं, चाहे B A, B S C, B com, B Ed, B tech, कोई भी कोर्स है आपका, तो आप यहाँ चुनेंगे post matric other than intermediate. यदि आप यूपी के नहीं हैं, जैसे मान लिया कि आप बिहार, उत्तराखंड, एमपी के छात्र छात्राएँ हैं और आपने जो है यूपी में एडमिशन लिया है, तो आपके लिए यहाँ पर ये ऑप्शन जो है post matric other state fresh के लिए आपको यूज करना है यहाँ पर। इसी तरीके से यहाँ देखेंगे लिखा हुआ पिछड़ा वर्ग, उन सभी छात्र छात्राओं के लिए ये ऑप्शन दिए गए हैं जो ओबीसी कैटेगरी बिलोंग करते हैं, चाहे वो कक्षा 9 के छात्र हों, 10 के हों, 11-12 के हों या ग्रेजुएट हों, इसमें दिया गया है। इसी तरीके से माइनॉरिटी जो अल्पसंख्यक समुदाय के छात्र छात्राएँ हैं, जो मुस्लिम समुदाय से आते हैं, उनके लिए यहाँ पर प्री मैट्रिक, पोस्ट मैट्रिक और post matric other than intermediate दिया गया है। तो इन सभी ऑप्शनों का प्रयोग करके आपको इसे फिल करना होगा। तो सबसे पहले आप देखेंगे यहाँ पर दिया गया है, जैसे कि हम एक ग्रेजुएट का फॉर्म भरना चाहते हैं, अंडर ग्रेजुएट जो हमारा है, चाहे वो B A, B S C, B tech कोई भी हो, उसका हम जो है रजिस्ट्रेशन करके देखते हैं। सबसे पहले यहाँ पर देखेंगे दिया है post matric other than intermediate, इस पर आप क्लिक करते हैं ओबीसी कैटेगरी के लिए। इस पर क्लिक करते ही एक नया स्टेप खुल करके आएगा। यहाँ पर देखेंगे लिखा है जिला, तो जिले में आपको वो जिला चुनना है जिस जिले में आपका कॉलेज है। जिस जिले में आपका कॉलेज है उस कॉलेज के लिए आपको उस जिले को चुनना होगा। और जैसे आप उस जिले को आप सेलेक्ट करेंगे, यहाँ से देखेंगे कि उससे जुड़े हुए संस्थान पूरे यहाँ पर शो कर जाएँगे। ये सारे संस्थान यहाँ शो कर रहा है। जिस संस्थान में आपने एडमिशन लिया है उसका पहला अक्षर आप यहाँ पर दबाएँगे, जो भी है आपके कॉलेज का नाम, तो यहाँ पर तुरंत यहाँ पर उससे जुड़े हुए तमाम सारे कॉलेज के नाम आ जाएँगे। फिर एरो की मदद से आप इसे स्क्रॉल करके यहाँ से अपने कॉलेज को सेलेक्ट कर लेंगे। इस तरीके से कॉलेज सेलेक्ट करना है।
फिर यहाँ पर दिया गया है वर्ग जाति समूह। वर्ग जाति समूह में आपको अपना जाति वर्ग ये चुनना है। यहाँ पर दिया गया है अन्य पिछड़ा वर्ग। धर्म आपका क्या है, धर्म यहाँ पर आपको सेलेक्ट करना है। फिर आप छात्र छात्रा का नाम यहाँ भरेंगे, छात्र छात्रा का नाम यहाँ दिया गया है। मोबाइल नंबर, यहाँ पर आपको मोबाइल नंबर ध्यान देना है, लिखा है आधार नंबर से लिंक, वही नंबर भरना है आपको जो आधार नंबर से लिंक हो। यहाँ पर ध्यान देना होगा आप लोगों को, दूसरा नंबर डालेंगे तो लास्ट में आपका फॉर्म सबमिट नहीं हो पाएगा। फिर लिखा है कि हाई स्कूल उत्तीर्ण होने का वर्ष यहाँ पर मांग रहा है। हाई स्कूल आपने कब पास किया है उसे आप यहाँ पर भरेंगे। फिर लिखा है हाई स्कूल बोर्ड क्या रहा है आपका, बोर्ड सेलेक्ट करना है। उसके बाद में कह रहा है कि हाई स्कूल बोर्ड का अनुक्रमांक, यहाँ तो देखेंगे आप दो कॉलम दिए गए हैं, वन और ये टू, तो आपको वन वाला छोड़ देना है, टू वाले में ही आपको रोल नंबर यहाँ फिल करना है। फिर यहाँ से आपको पासवर्ड जो है क्रिएट करना है। पासवर्ड जो दिया गया है यहाँ पर आपको छः अंक मिनिमम होने चाहिए और अधिकतम यहाँ पर दिए गए बारह अंक। जो पासवर्ड इसमें आप भरेंगे वही सेम पासवर्ड आपको यहाँ भी सबमिट करना होगा। फिर बताया गया इस कैप्चा कोड को यहाँ पर आप भरेंगे और जनरेट ओटीपी पर क्लिक करेंगे तो हमारे यहाँ मोबाइल पर एक ओटीपी हमें प्राप्त हो जाएगा। यदि आपको ओटीपी प्राप्त नहीं होता है तो यहाँ पर दिया गया रिसेंड, लिखा है did not get the OTP resend, तो आपको यहाँ पर रिसेंड का ऑप्शन दिया गया है। जब आप रिसेंड पर क्लिक करेंगे तो पुनः आपको ओटीपी प्राप्त हो जाएगा, अगर एक बार में ओटीपी आपके मोबाइल नंबर पर नहीं आता है। अब यहाँ से हम submit OTP and submit for registration पर क्लिक करते हैं। इस पर जैसे ही आप क्लिक करेंगे आपका रजिस्ट्रेशन कंप्लीट हो जाएगा। यहाँ से देखेंगे कि रजिस्ट्रेशन हो गया है और आपको रजिस्ट्रेशन संख्या यहाँ पर शो कर रहा है। लिखा है इस नंबर को नोट करें, इस नंबर को आप नोट करके रख लें और उसके बाद में जो है जो पासवर्ड आपने बनाया है उस पासवर्ड को आप सुरक्षित कहीं लिख लें। उसके बाद में हमें करना है अब लॉगिन। यहाँ हम होम लिखा हुआ है, इस पर क्लिक करेंगे और होम पर होम पेज पर हम दोबारा पहुंचेंगे। अब हमें करना है यहाँ से लॉगिन। स्टूडेंट पे आप जाएंगे, लिखा हुआ है फ्रेश लॉगिन, यहाँ लिखा post matric other than inter student login, इस पर क्लिक करते हैं आप। इस पर क्लिक करते ही यहाँ से आप देखेंगे कि रजिस्ट्रेशन नंबर मांग रहा है आपसे, मोबाइल नंबर और पासवर्ड जो आपने क्रिएट किया है, और इस कैप्चा कोड के यहाँ भरना है और उसके बाद सबमिट पर आपको क्लिक करना है। सबमिट पर क्लिक करते ही हमारा फॉर्म जो होगा वो ओपन हो जाएगा। यहाँ से आप देखेंगे ये डिटेल हमें शो कर रही है। अब आपको फॉर्म यहाँ सबमिट करना है, जैसे रजिस्ट्रेशन आप कर चुके हैं, रजिस्ट्रेशन स्लिप प्रिंट यहाँ से प्राप्त करना है, आप डिजी लॉकर सत्यापित करना है। फिर आपको जो फॉर्म होगा छात्रवृत्ति है तो आवेदन पत्र भरें, फॉर्म खुलने के लिए आएगा, यहाँ से फॉर्म भरने के लिए यहाँ से शो करेगा। अब हम डिजी लॉकर को सत्यापित करते हैं, यहाँ से लिखा हुआ है डिजी लॉकर सत्यापन, इस पर क्लिक करेंगे। डिजी लॉकर सत्यापन के लिए जो है यहाँ से कहेगा click here for DigiLocker verification, इस पर क्लिक करके आपको ओके करना है।
और यहाँ से जो है इसका जो नेक्स्ट स्टेप होगा, यहाँ से आपसे मांगेगा आधार कार्ड। आप आधार नंबर या मोबाइल नंबर या यूज़र नेम से भी साइन इन कर सकते हैं। यदि आपने अभी तक इसमें जो है साइन इन नहीं किया है तो आप यहाँ से जो है सबसे पहले साइन अप करेंगे। साइन अप करके आपको यहाँ अकाउंट क्रिएट करना है और उसके बाद ही आप यहाँ से साइन इन कर पाएंगे। तो जिन छात्र छात्राओं ने अभी तक डिजी लॉकर अपना अकाउंट नहीं क्रिएट किया है, आपको यहाँ से साइन अप करना है और साइन अप पर करते ही यहाँ से आपको आधार नंबर दिया जाएगा। आधार नंबर भरने के बाद आपको नेक्स्ट करना है, ओटीपी जाएगा और उसके बाद आपको कुछ डिटेल्स भरनी होंगी, फिर वहाँ से आप लोग जो है से साइन इन कर पाएंगे। अब यहाँ से हम नेक्स्ट पर क्लिक करते हैं। नेक्स्ट करने के बाद में अगला स्टेप आएगा जो होगा ओटीपी का। आपके मोबाइल पर एक ओटीपी प्राप्त होगा, उस ओटीपी को आप यहाँ से फिल करेंगे। फिर यहाँ से हम सबमिट करते हैं। सबमिट पर क्लिक करते ही आप देखेंगे यहाँ से कि एक आपसे जो है यहाँ पर पासवर्ड मांगा जाएगा, लिखा सिक्योरिटी पिन। अब अगर आप सिक्योरिटी पिन भूल गए हैं तो यहाँ फॉरगेट सिक्योरिटी पिन लिखा है, यहाँ से फॉरगेट भी कर सकते हैं, नया पिन आप फिर से जनरेट कर सकते हैं। फिर यहाँ से आ जाएगा वेरिफिकेशन के लिए, आपको यहाँ से वेरीफाई करना है, लिखा है अलाउ, इस पर क्लिक करेंगे। अलाउ पर क्लिक करते ही आगे की डिटेल्स हमारी खुल करके आएंगी। देखेंगे यहाँ से कि डिजी लॉकर हमारे वेरीफाई होने के लिए आ गया है। यहाँ से हमें वेरीफाई डिटेल्स करनी है। वेरीफाई डिटेल्स करने के बाद में हमारा डिजी लॉकर सत्यापित हो जाएगा। अब यहाँ से भरना है छात्रवृत्ति है तो आवेदन पत्र भरें, इस पर आपको क्लिक करना है। इस पर क्लिक करते ही यहाँ से आपको अपना कोर्स सेलेक्ट करना है। आप B A, B S C, B S C four years के लिए, bachelor of commerce, bachelor of education, आपके कॉलेज में जितने भी कोर्स होंगे सारे शो कर जाएंगे। आप किस कोर्स में एडमिशन लिए उसे आपको यहाँ भरना है। वर्तमान पाठ्यक्रम की ब्रांच क्या है आपकी, बैचलर ऑफ आर्ट, जैसे हम बी ए सेलेक्ट करते हैं तो बैचलर ऑफ आर्ट। फिर लिखा है यहाँ पर पाठ्यक्रम का वर्ष अवधि क्या है, तो यहाँ पर ये जो है तीन वर्ष का कोर्स है और फर्स्ट ईयर में एडमिशन लिया है। यदि आपने फर्स्ट ईयर में एडमिशन लिया है तो आपको यहाँ पहले नंबर एक और थ्री यहाँ सेलेक्ट करना है। पात्रता क्या है, तो बीए की जैसे कि शैक्षिक योग्यता इंटरमीडिएट होनी चाहिए, आपको यहाँ इंटरमीडिएट सेलेक्ट करना है। फिर लिखा है यहाँ पर कि आपने जो है वर्तमान पाठ्यक्रम के प्रथम वर्ष में प्रवेश कब लिया है, तो प्रवेश तिथि आपकी जो रहेगी, आपको कॉलेज द्वारा मिला होगा, कोई भी पत्र मिला होगा आपको, या तो रसीद आपको जो मिली होगी फीस रसीद, उसमें डेट जो है दिखाई गई होगी। तो जिस डेट में आपने एडमिशन लिया है उस डेट को आप यहाँ पर फिल करेंगे। फिर लिखा है पाठ्यक्रम में के वर्तमान सत्र में प्रवेश तिथि, यहाँ पर लिखा है, तो वही प्रथम वर्ष है तो सेम डेट आपको यहाँ भर देना है, जो आपका यहाँ पर दिया गया है कि प्रथम वर्ष का और वर्तमान का दोनों जगह आपको सेम भरना है यदि आप प्रथम वर्ष के छात्र हैं। विश्वविद्यालय बोर्ड ऑफ एजेंसी का पंजीयन क्रमांक अगर है तो भरेंगे, नहीं कंपलसरी नहीं है। यहाँ पर अगर आप आवासीय छात्र हैं, हॉस्टल रहकर लेकर के रह रहे हैं कॉलेज में, तो आवासीय चुनना है, नहीं दिवा छात्र यहाँ आपको सेलेक्ट करना है।
फिर यहाँ दिया गया कि हाई स्कूल आपने कब पास किया है। हाई स्कूल जो आपने पास किया है उसका यहाँ पर वर्ष भरना है। पूर्णांक क्या आपका रहा है हाई स्कूल का, वो भरना है। प्राप्तांक क्या रहा है उसे आप यहाँ फिल करेंगे। फिर यहाँ प्रतिशत आप कैलकुलेट कर लेंगे अपने आप। फिर बोर्ड का नाम भरेंगे। इसी तरीके से सेम यहाँ इंटरमीडिएट आपको भरना है, कब पास किए हैं, पूर्णांक, प्राप्तांक, प्रतिशत और बोर्ड। उसके बाद में यहाँ पर आपको कैप्चा भरना है और सबमिट पर क्लिक करना है, करना होता। या आप सेकेंडरी के छात्र हैं तो आप यहाँ पर इसको ऐड करना होता। तो ये सब आपको भरना नहीं, सिर्फ आपको हाई स्कूल इंटर डिटेल्स यहाँ पर सबमिट करनी है। फिर अगला स्टेप आएगा, यहाँ आप देख सकते हैं, यहाँ दिव्यांग अगर अभ्यर्थी कोई है तो यहाँ पर सेलेक्ट करना है, अगर दिव्यांग नहीं तो छोड़ देना है। इसे जब आप भरेंगे तभी ये ऑप्शन बाकी एक्टिव होंगे, नहीं ये लॉक रहेंगे। राशन कार्ड नंबर अगर है तो फिल करेंगे, नहीं छोड़ देंगे। फिर माता का नाम भरना है और कैप्चा भर के अपडेट पर क्लिक करना है। अपडेट पर क्लिक करने के बाद आप देखेंगे यहाँ शुल्क संबंधी बताया गया है। तो रिफंडेबल शुल्क आप क्या है, कॉलेज से आप इसे कॉन्टेक्ट कर सकते हैं। फीस क्या है एक साल की, आप इसे भरेंगे यहाँ पर और उसके बाद कैप्चा भरेंगे। कैप्चा भरने के बाद में आपको यहाँ से फिर से अपडेट पर क्लिक करना है। अपडेट पर क्लिक करते ही इसका अगला स्टेप खुल करके आएगा। अब यहाँ पर आपको गत वर्ष का परीक्षा फल भरना है। दिया गया है कि गत वर्ष की परीक्षा प्रणाली क्या रही, वार्षिक परीक्षा प्रणाली रही है। गत वर्ष का जो अंक यहाँ पर दिया गया है तो वार्षिक परीक्षा यहाँ पर अंक प्रणाली है, न सीजीपीए नहीं है, एजीपीए नहीं है। यदि आप यूपी बोर्ड के छात्र हैं, गत वर्ष का प्राप्तांक आपको क्या रहा उसे भरेंगे यहाँ पर हम। पूर्णांक क्या रहा उसे आपको यहाँ फिल करना है और प्रतिशत अपने आप आ जाएगा। फिर यहाँ से अपने शिक्षण संस्थान का नाम आपको फिल करना होगा। अब यहाँ से हम अपडेट पर क्लिक करेंगे। अपडेट पर क्लिक करते ही इसका नेक्स्ट स्टेप जो होगा आपके सामने देखने को मिलेगा। यहाँ पर देख सकते हैं, चेकबॉक्स को एक्टिव करेंगे और अपडेट पर क्लिक करेंगे। यहाँ से अपडेट पर क्लिक करते ही इसका अगला स्टेप खुल करके आ जाएगा। अब यहाँ से आप देखेंगे लिखा है नवीन फ्रेश दशमोत्तर छात्रवृत्ति व शुल्क प्रतिपूर्ति यहाँ दिया गया। आपके आवेदन पत्र की प्रविष्टि सफलतापूर्वक की गई। आपको यहाँ होम पर क्लिक करना है, जो होम बना हुआ है इस पर आपको क्लिक करना है। फिर लिखा है कि आवेदन पत्र को संशोधित करें। यदि आप इसमें कुछ बदलाव करना चाहते हैं, आपने फॉर्म जो भरा है, फॉर्म भरते समय कोई गलती होगी उसे आप सुधार सकते हैं। नहीं सुधारना है, सब सही है, तो आपको फिर से होम पर जाना है। होम पर जाने के बाद में आय एवं जाति प्रमाण पत्र प्रमाणीकरण हेतु पर क्लिक करना है। इस पर आप क्लिक करना है। यहाँ से अपना भरना है आपको आय प्रमाण पत्र आवेदन फॉर्म संख्या और आय प्रमाण पत्र क्रमांक भरना है। फिर दिया गया कोड यहाँ सबमिट करना और यहाँ पर इसको सबमिट पर क्लिक करना है। अब जैसे ही यहाँ आय प्रमाण पत्र डिटेल्स भरेंगे, नीचे शो कर जाएगी वेरीफाई इनकम डिटेल्स पर आपको क्लिक करना है। इस पर क्लिक करते ही आपका जो है आय वेरीफाई हो जाएगा। यहाँ से देख पाएंगे अब लिखा है आय एवं जाति प्रमाण पत्र संख्या, अब जाति आपके यहाँ से मांग रहा है। अब यहाँ पर आपको जाति प्रमाण पत्र की आवेदन फॉर्म संख्या और प्रमाण पत्र संख्या यहाँ भरना, फिर सबमिट पर क्लिक करना है। इस तरीके से आय जाति यहाँ से वेरीफाई हो जाएगा। फिर यहाँ लिखा है प्रमाणीकरण है तो आधार नंबर डालें। यहाँ पर आपको अपना आधार नंबर देना है और वेरीफाई करना है।
वेरीफाई आधार करना है। इस पर क्लिक करते ही आपका आधार वेरीफाई हो जाएगा। आधार वेरीफाई होने के बाद में जांच हेतु प्रिंट यहाँ पर निकालने के लिए कह रहा है। इस पर क्लिक करेंगे। जांच हेतु आवेदन पत्र इस तरीके निकल कर आएगा। इसे आप यहाँ से प्रिंट आउट इसका निकाल लेंगे। यहाँ पर दिया गया है प्रिंटर बना हुआ है, इस पर क्लिक करेंगे। आप सेव कर लें पीडीएफ में, चाहे तो आप प्रिंटर है तो आप यहाँ से प्रिंट कर सकते हैं। फिर यहाँ से हम बैक पर जाएंगे, लिखा हुआ बैक, बैक पर क्लिक करते हैं। फिर लिखा है यहाँ पर संस्था जांच के उपरांत आवेदन पत्र सबमिट करें, संस्था में जमा करने हैं तो आवेदन पत्र का प्रिंट यहाँ पर दिया गया है, तीन दिन बाद अवश्य करें। तो यहाँ पर आपको सारी डिटेल सही है, आप यहाँ से कॉलेज चेक करवा सकते हैं। एक बार जो अपने डाउट क्लियर करने के लिए जो जांच के लिए निकला है आप उसे ले जाकर कॉलेज में अपने चेक करवा लीजिए, कोई गलतियों से आप सुधार सकते हैं। सब कुछ अगर सही है तो आपको यहाँ क्लिक करना है, जांच के लिए यहाँ पर सही हमने कर लिया, आप इसमें आगे सबमिट कर देना है। अब तीन दिन बाद इसका final print निकलेगा, जिसे आप लोग यहाँ से आसानी से डाउनलोड करके प्रिंट निकाल सकते हैं। इस प्रकार से आप लोग फ्रेश कैंडिडेट हैं तो स्टेप बाय स्टेप अपने फॉर्म को सबमिट कर सकते हैं।